मद्यप्रदेश के बढ़वा से महश्वर रोड पर इस्थित ग्राम गंगापूर भोरई में कपास बिनने गई एक नाबालिक बालिका के साथ छेड़ खानी का मामला सामने आया है नाबालिक बालिका ने परिजनों के साथ बढ़वा थाने पहुँचकर मामला दर्ज कराया ह ठाना प्रभारी राजेंद्र बर्मन ने बताया कि आरोपी किशन सुबह पीली मिट्टी शेत्र से पिडिता और अन्य बालिकाओं को अपने खेट में कपास बिनने के लिए ले गया था आरोपी किशन ने सभी बालिकाओं को कपास बिनने में लगा दिया जबकि पिडिता क अपने साथ कपास बिनने के लिए पडोस का खेट दिखाने के लिए ले गया लेकिन इसे बीश मोका पाकर आरोपी ने बुरी नियस से पिडिता का हाथ पकड़ कर छेड़ खानी शुरू कर दी पिडिता हाथ छुडा कर भागी एवं घटना की जानकारी अपनी मोसी को दी कि आरोपी ने किसी को बताने पर जान से मारने की धमकी भी दी है साथ ही प्रलोभन भी दिया लेकिन पिडिता ने परिजनों के साथ पहुँचकर इसकी शिकायत पुलिस थाने में दर्ज कराई है खरगों से अजेतिवारी की रिपोर्ट हमको उतार दिया फिर कफास बिनने लग गया थे हम फिर उसने बुला के ले गया तिन चार खेट छोड़के फिर उसने जब जस्ती करी हाथ पकड़ा और भगने लगी पाव में चोट लगए और धमकी हों दे कि वहले किसी को बताई तो जान से मार दूँगा उसकी पिर आन को पिली मिठी बर्वा निवासी एक नावालिक बालिका है उसने रिपोर्ट की कि ओ गराम गंगापुर खपास बिन्या गई थी वहां पे किसन गुजा नाम का वेक्ति है वो उसको दूसरे घेद में लगया खपास दिखाने के बाने और उसका बुरी नियर से हाथ पकड़ करके उसके साथ चेट रहे हैं उसकी रिपोर्ट पे धारा 354 आइपीची और पास्कों एक तहरत अप्राद प्रण्जीबत करके वेजनाम लिया गया है तो इसने वारदात में यह बतायता है कि वह पुरे जो पिली मिठी चेदर के ओवर भी मैना बच्चिया है मजदूरी क करने के लिए ग्राम गंगापूर बहे थे तो वहां पर सभी यह साथ में काम कर रहे थे कपाश बिन रहे थे तो किसन गुजा नाम का विक्ति जो कि उसी खेत का मालिक है वह आया उसको बोला कि वहां पर भी कपास बिना है दिका देता हूं इस बाहने और दूसरे खेत में सब्सक्राइब करें और पास में लगें डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूले